अगर आपकी सोच ये है कि मैं aishwarya rai से शादी करूं और वहाँ से बड़ा नेक परहेजगार बच्चा पैदा हो तो कभी भी नहीं हो सकता।
ओए सुन abdul razzaq, तूने aishwarya rai पे इतना भद्दा कमेंट किया है, यही सिखा देंगे तेरे Pakistan में। मेरे Pakistan की कम्युनिटी जो peepoye देखती है वो तो अच्छे खासे रैशनल बेस्ड कमेंट करती है, तमीज से पेश आती है, पर तुझे क्या परवरिश मिली है, तू क्या सीखा है? तो गाइस इस abdul के बारे में बताता हूँ। इस abdul razzaq को थोड़ी सी भी मेहमान नवाजी पसंद नहीं आई। इस abdul razzaq को यह समझ नहीं आया कि इंडिया ने क्या welcome दिया Pakistan को। अपने गिरिबान में झांकने के बजाय ये aishwarya rai पे भद्दे कमेंट कर रहा है। इस चीज पे बात करते हुए कि क्यों Pakistan की टीम ने परफॉर्म अच्छा नहीं किया।
इनकी नीयत अच्छी है, ये चाहते हैं कि मैं कुछ करूं, Pakistan के लिए कुछ करूं, तो मुझ में भी हिम्मत आई और अल्लाह का शुक्र है मैंने भी डिलीवर किया वहाँ पे। और यहाँ बड़ी बातें भी चल रही हैं Pakistan टीम की और प्लेयरों की, इनका क्या है सारा कुछ। तो बात यह है कि हमारी नीयत है ही नहीं कि हम किसी चीज़ को पॉलिश किया जाए, प्लेयरों को डेवलप किया जाए। अगर आपकी सोच ये है कि मैं aishwarya rai से शादी करूं और वहाँ से बड़ा नेक परहेजगार बच्चा पैदा हो तो कभी भी नहीं हो सकता। तो आपको पहले नीयत अपनी ठीक करनी पड़ेगी, आपको पहले नीयत ठीक करनी पड़ेगी, प्लेयरों के बारे में सोचना पड़ेगा। लाला ने बड़ी अच्छी बात कही कि सिस्टम एक ऐसा बना दिया जाए, कोई भी लोग आए वहाँ पे आके उसको चेंज ना करे, सिस्टम वही रहे।
क्वेश्चन ये था कि क्यों, क्या लगता है कि Pakistan की टीम क्यों इतना खराब प्रदर्शन कर रही है वर्ल्ड कप में? तो भाई साहब ने कहा भाई कि यूनिस खान की नीयत बड़ी अच्छी थी और, अ, नीयत अच्छी होनी चाहिए, और आप सोच रहे हो aishwarya rai से शादी करो तो अच्छा बच्चा पैदा होगा, ऐसे थोड़ी होता है। अबे सुन, पहले ना अपने गिरेबान में झांक लो, अपने घर में जो तुम्हारे लोग हैं उन पे बोलने की तुम्हारे को हिम्मत नहीं है, तो तुम ये भद्दी कमेंट कर रहे हो, भद्दी टिप्पणियां कर रहे हो और ये सोच रहे हो कि बाहर लोग तालियां बजाएंगे और वहां shahid afridi हंस रहा है, उसको रोकने के बजाय, उस पर गुस्सा खाने के बजाय हंस रहा है। ये है इनकी असलियत। और मुझे पता है Pakistan में ऐसे बहुत लोग हैं जो बहुत प्यारे हैं, बहुत बहुत अमेजिंग है, बहुत पढ़े लिखे हैं, इस जैसे जाहिल गवार नहीं है। I hope Pakistan में इसको वही बैकलैश मिले जो इंडिया में मिलेगा। ऐसे लोगों को ब्लैकलिस्ट कर देना चाहिए। ये बंदा अपोलोजाइज करेगा क्योंकि इसको पता नहीं है <laughs> कि इसने क्या किया है। इस बंदे को जब समझ में आएगी ना कि ऐसे बोलने पर आजकल टाइम में सोशल मीडिया में क्या होता है, इन्फ्लुएंसर्स कैसे आपको सबक सिखाते हैं, तब इसको समझ आएगी, तब ये माफी मांगेगा। और जब माफी मांगेगा ना तो मुझे लगता है इसको माफ तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, इसको ब्लैकलिस्ट जरूर कर देना चाहिए। ऐसे लोगों के नाम लिख लेना चाहिए और उनको कभी ना वीजा देना चाहिए, ना किसी चीज में कभी भी इन्वाइट करना चाहिए, चाहे कोई भी कंडीशन हो, कोई भी सिचुएशन हो। और, और ये इकलौता नहीं है, कई लोग Pakistan के। अब अभी एक मोहम्मद हफीज ने बोला कि इंडिया पिच के साथ गड़बड़ी करता है। बहुत सारे और क्रिकेटर्स हैं जो कुछ ना कुछ बोल रहे हैं। अरे शर्म करो यार, वो होता है ना, वो कहावत है ना, अंगूर खट्टे हैं, यही लग रहा है तुम लोगों को देखकर। जिस aishwarya rai के बारे में तू बोल रहा है, बकवास कर रहा है, उसके बारे में बोलने की औकात है तेरी? पहले अपने घर में देख लो यार। माना तू बहुत बड़ा ऑलराउंडर है, बहुत बड़ा क्रिकेटर है Pakistan का, पर तभी तो ज्यादा एक्सपेक्टेशन होती है तुम जैसे क्रिकेटर्स के साथ। जरा शोएब अख्तर, वसीम अकरम, मोइन खान, इन लोगों से कुछ सीखो यार, शोएब मलिक से कुछ सीखो। उसने तो कभी सानिया मिर्जा के बारे में ऐसा कमेंट नहीं किया, चाहे जितना भी बैकलैश मिला हो।
उनसे कुछ सीखो, समझो। और अगर सही तालीम ना मिली है तो अभी भी टाइम है, स्कूल चले जाओ। शायद पढ़ लिखने के बाद तुम्हें समझ में आ जाएगा क्या बोलना चाहिए और क्या नहीं बोलना चाहिए। जुबान है, माइक है, जगह अगर आपको किसी फंक्शन में बोला है, इसका मतलब ये नहीं होता कि जो मन में आया वो बक दो। और एक काम और करना, जरा हिम्मत रखना, हिम्मत करके एक दो ऐसे भी नाम लेना जो लेने चाहिए, जो इस वक्त Pakistan क्रिकेट बोर्ड में है या उसका इंफ्रास्ट्रक्चर में है। ऐसे लोग जो सियासत की वजह से, जो पॉलिटिक्स की वजह से आपके खिलाड़ियों को पनपने नहीं दे रहे, आपके जो बॉलर्स हैं उनको आगे बढ़ने नहीं दे रहे। तभी तो आपका जो मेन पेस बॉलर है उसने बस नौ गेम्स में बस तीन विकेटें चटकाई हैं। जरा अपने इंफ्रास्ट्रक्चर में देखो, देखो कि क्या कमी है और वहां जो रिस्पॉन्सिबल है उसके अगेंस्ट बोलो, उनके नाम लो, तब मैं मानूंगा तुम में दम है। ये किसी महिला के बारे में, किसी की बॉडी शेम करके, किसी की कैरेक्टर को असैसिनेट करके अगर बात करते हो तो पता चलता है आप अंदर से कैसी राक्षस प्रवृत्ति के हो। और ऐसे राक्षस को मेरे ख्याल से ब्लैक लिस्ट कर देना चाहिए, बॉयकॉट कर देना चाहिए। तो बॉयकॉट Abdul ट्विटर पे होना चाहिए। और मुझे लगता है जितने भी और पाकिस्तानी क्रिकेटर्स हैं जिनको हम इंडिया में welcome करते हैं, जिनके हम यूट्यूब चैनल्स देखते हैं, जैसे the Pavilion, I love that show, उन लोगों को भी बोलना चाहिए और Abdul को क्रिटिसाइज और कंडेम करना चाहिए। That is what I expect guys. मैं ऐसी बेखौफ ओपिनियन में फिर से मिलूंगा। शब्बा खैर, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, राम राम। मैं हूं काश, आप देख रहे हैं peepoye, और अब कुछ नहीं छुपेगा।